पाकिस्तान के अड्मिशन आफिस में मजूद हैं पाकिस्तान में सबसे ज्यादा लोग जो ग्रेजुएट होकर करिक्जस्तान से वापस आए हैं वो ओश शहर के ही पड़े होगे हैं लहाजा ये एक एजूकेशन सिटी है एक कदीम शहर है तो यहाँ ओश इंटरनेशनल मेडिकल यूनिवरस्टी के मतलक मैं अलज करूं कि यह डबल्यू एच ओ वर्ड हेल्थ और्गनाइजेशन ने इसको रिकोगनाइज किया हुआ है पाकिस्तान मैडिकल और डेंटल कॉंसल जो है वो इसकी डिगरी को अकसेट करती है यहाँ पर जो टीचर पढ़ाते हैं वो सारे टीचर तकरीबन मेडिकल सब्जेक्ट वाले पाकिस्तानी टीचर हैं और इंडिया से बंगलादेश से बिलॉंग करते हैं ये टीचर्स और यहां पर PMDC के जो टेस्ट होता है NEB National Examination Board इस टेस्ट की बकैदा त्यारी करवा कर बच्चों को पाकिस्तान बेजा जाता है पांट साल में MBBS कंप्लीट जब होता है तो आखरी साल में बच्चों को NEB के टेस्ट की त्यारी करवाई जाती है यहां पर हॉस्टल में पाकिस्तानी शेफ हैं पाकिस्तानी बेवर्ची हैं जो वहां पर खाना बनाते हैं तो लहाजा ओश इंटरनेशनल मेडिकल युनिवरस्टी में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को खुशामदेद कहा जा रहा है और मैं यह एर्ज करूंगा कि आपको किर्गजस्तान के दूसरे लार्जस्ट सिटी जो बड़ा शहर है यहां अड्मिशन और युनिवरस्टी को मिस नहीं करना चाहिए अगर आप MBBS करना चाहते हैं तो आपको ओश शहर से ज्यादा पुर अमन किर्गजस्तान में और कोई दूसरा शहर नज़र नहीं आएगा लहाजा आप सब्तमबर 2020 के लिए अगर एड्मिशन लेना चाहते हैं तो पाकिस्तान में तकरीबन जगा जगा हमारे आफसिस मजूद हैं कोईटा, कराची, बहावलपूर, मुलतान, फैसलाबाद, सहीवाल, वेहाडी, लहौर, गुजरावाला, स्यालकोट, रावलपिंडी, इसलामबाद, कराची, एब्टाबाद इन सारे शहरों में WCI Education Consultants के अपने आफसिस मजूद हैं आप किसी भी शहर में राप्ता कर सकते हैं, thank you very much